काश मुझे UPSC के टेस्ट सीरीज के बारे में ये सब कोई पहले बता देता तो मैं आज ये गलतियां ना करता। जय हिंद दोस्तों, सिद्धार्थ भैया के इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम इस वीडियो में यह जिक्र करेंगे कि आखिर बच्चे गलती करते कहां हैं टेस्ट सीरीज लगाते लगाते। टेस्ट सीरीज तो वो उठाकर ले आएंगे, खरीद कर भी ले आएंगे, लेकिन वो गलती करते कहां हैं, सबसे इंपॉर्टेंट इसी वीडियो में यही चर्चा होने वाली है। कुछ तीन चार बातें हम जिक्र करेंगे, साथ ही में कुछ क्वेश्चंस को भी हम एनालाइज करेंगे, उनका डिफिकल्टी लेवल, उनका इजी लेवल भी एनालाइज करेंगे। तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और मे बी शायद आपके मतलब की बात निकल आए, शायद आप भी टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हैं लेकिन कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है, अब भी डाउट में है, अब भी नहीं समझ में आ रहा है कि मतलब किस तरीके से काम करें। तो शुरू किया जाए इस वीडियो को, स्टार्ट करते हैं। ये है सबसे पहले तो अड्डा 24/7 IAS की टेस्ट सीरीज। इसको मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि ये अब अवेलेबल है हमारे प्लेटफॉर्म पे और आप इसको ले सकते हैं, बिल्कुल ऑफलाइन ट्राई कर सकते हैं घर पे। कैसे लेंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाइए टेस्ट सीरीज को लीजिए और आपको कोड कौन सा यूज करना है, जय हिंद, जय हिंद नाम का कोड यूज करिए, 17S ये कोड यूज करेंगे, आपको डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा। और ऑफलाइन ही लेना, ऑफलाइन में लगभग 50 टेस्ट सीरीज है, जिसमें से 35 जीएस की है, 10 सीसैट की है और 5 रिवीजन है। यही लेना, ऑनलाइन मत लेना। क्यों नहीं लेना वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो शुरू करता हूं मैं अपने इस वीडियो को सबसे पहले। तो आखिर मिस्टेक्स क्या हैं और इनमें से जो भी मैं डिस्कस कर रहा हूं, अगर आपको लगता है कि आपकी वाली गलती तो हुई ही नहीं मेरी बात, तो आप कमेंट में मेंशन कर दीजिएगा कि भैया आ, मेरी ये गलतियां हो रही हैं, तो हम लोग रिप्लाई करने की भी कोशिश करेंगे, है ना। और नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म दिया, उसको फिल कर दीजिए अगर पर्सनली अगर आप बात करना चाहते हैं मेंटोरशिप के लिए। और टेलीग्राम का भी लिंक है, वहां पर आइए, वहां पे आप अपना क्वेश्चन भी डाल सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम लोग कि आखिर क्या प्रॉब्लम्स आती हैं बच्चों को। इनिशियली चार तरीके की दिक्कतें होती हैं जब अगर आप टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हो ना, तो एक तो ये जोन आता है जहां पर आप कहते हो कि ये सवाल मुझे नहीं आता है, I don't know this question, right. दूसरा आता है यार आता तो है लेकिन मुझे रिकॉल नहीं हो रहा है, मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूं, क्या करूं। तीसरा कि आप आते हुए भी सिली मिस्टेक कर देते हैं, मतलब वो सवाल सही है, घर जाके लगाओगे तो देखोगे तो सवाल सही हो रहा है, लेकिन आप एग्जाम के टाइम पे या मॉक टेस्ट के टाइम पे सिली मिस्टेक कर देते हो।
चौथा कि एस्पिरेंट्स कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं। कैलकुलेटेड रिस्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इंट्यूशन बेस्ड होता है, या फिर इंटेलिजेंट तुक्का कह सकते हैं, वो बच्चे लेने से बहुत डरते हैं। तो ये चार चीजें हैं जिनके बारे में हम अभी जिक्र करेंगे, ठीक है। चलिए, ये तो मैंने आपको बता ही दिया था कि one to one personal mentorship के लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म उसको फिल कर दीजिएगा, चाहे आप कॉलेज से हो या फुल टाइम या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो प्रीलिम्स की टेंशन मत लीजिएगा क्योंकि मेरे पास सोल्यूशन है आपका। अब नंबर वन आता है कि not enrolling for the right mock test. ये बहुत बड़ी समस्या है। आप कुछ भी ले लेते हैं, ऑनेस्टली आप कुछ भी ले लेते हैं, तो आप कुछ भी मत लीजिए। देखिए, आप ऑलरेडी लगभग एक लाख रुपए अपने कोचिंग पे खर्चा करते हैं। चलिए मान लीजिए अगर आप अपने ऑनलाइन लिया है तो लगभग बीस हजार रुपए तो आप खर्चा करते ही करते हैं, करते हैं ना पढ़ाई पे, तैयारी पे। तो आप टेस्ट सीरीज भी ना कुछ भी मत लीजिए, आप ठोक पीट के रिव्यूज लेके एक दो वीडियोस देख लीजिए, लोगों से पूछ लीजिए, आपका दिल कहे, आपका गट कहे तो लीजिए, चाहे वो पांच हजार की क्यों ना हो, चाहे वो पांच सौ की क्यों ना हो, या फिर ऑफलाइन में कोई कोई तो भाई सत्रह अठारह हजार बीस हजार की भी दे रहा है, कि आपके ऊपर है, ठीक है। अड्डा 24/7 का ये जो पचास टेस्ट सीरीज का हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ फोर्टी एट हंड्रेड में है, आप इसको ले सकते हैं नीचे, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं कि भाई इतना महंगा आप फाउंडेशन में लगाते हैं, लेकिन जब उस फाउंडेशन को असली रूप में टेस्ट करना होता है मॉक टेस्ट के जरिए, तो आप क्या करते हैं, आप बिना वेरीफाइड कुछ भी आप ले लेते हैं। तो नंबर वन आपको नहीं लेना है, ठीक है, क्योंकि क्या होता है, एक अच्छे टेस्ट सीरीज से हमारी नॉलेज की टेस्ट होती है। हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन देखते हैं कि अब तक हमने जो भी पढ़ा है वो टेस्ट सीरीज के माध्यम से हम अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। नंबर वन, आपको अच्छे तरीके से सोच समझ के एक अच्छा टेस्ट सीरीज लेना और ले लीजिए, अब टाइम आ चुका है, नोटिफिकेशन का इंतजार नहीं करना है, ठीक है। दूसरी चीज, दूसरा प्रॉब्लम क्या था, not revising the questions again. मतलब आ, दोनों चीजें हैं, नॉट रिवाइजिंग द क्वेश्चन और नॉट रिवाइजिंग अगेन। मतलब आपके पास टेस्ट पेपर आ गया, आपके पास ये आ चुका है, ठीक है, और आपने बिल्कुल सरसरी निगाह से आपने पढ़ा है, मतलब आपको ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन। आई एम श्योर आपने पढ़ाई की होगी और आपको आएगा, आता है आपको, लेकिन आप दो घंटे में हम इतने घबराए हुए होते हैं या फिर हम मॉक टेस्ट लगाते हैं तो हम इतने जल्दीबाजी में होते हैं कि हम नहीं कर पाते। तो नंबर वन तो आपको ये करना है मेरे दोस्तों कि आप उसी टाइम पर साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह आप जीएस वन का देंगे और सीसैट का उसी टाइम पर ढाई से साढ़े चार, ठीक है। ये टाइम जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो फुल लेंथ टेस्ट जब आप भी लगाओगे तो इसी टाइम पर लगाओगे, इसके अलावा दूसरा टाइम मत लेना, क्योंकि ये रेगुलरिटी है इस तरीके से, ठीक है। जैसे आप देखते हो ना आजकल ड्रिल्स होती हैं, कई सारी ड्रिल्स होती हैं, एकदम रियल लगता है, सायरन बजता है, पुलिस डिपार्टमेंट में ड्रिल होती है, डिजास्टर मैनेजमेंट वाले ड्रिल करते हैं, तो वही ड्रिल आपको भी करना है, मॉक ड्रिल करना है आपको, और उसी टाइम पर आपको टेस्ट देना है। जो नए बच्चे हैं ना, उनको ओएमआर शीट्स के साथ बहुत सावधानी बरतनी है। ओएमआर शीट्स, यही जो गोला आप भरेंगे, यही गोला सुनिश्चित करेगा कि आपका उत्तर सही है या गलत। आप जो जानते हैं वो तो अलग चीज है, लेकिन गोला आप सही नहीं भरेंगे तो अच्छा सवाल भी आप यहां गलत कर देंगे, ठीक है। तो ओएमआर शीट पर आप ये वाली प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। और साथ ही में क्वेश्चंस को दोबारा पढ़िए, रिवाइज करिए। हम जब मॉक टेस्ट दे देते हैं तो उसका जो क्वेश्चंस नहीं आता है, जो अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं, आप उसको दोबारा पढ़िए, क्या नहीं आ रहा है, कौन से सब्जेक्ट का है ये, पॉलिटी से नहीं आ रहा है, ज्योग्राफी से है, एनवायरनमेंट से, किससे नहीं आ रहा, फिर देखिए कि कहां छूट रहा है, बजाय कि दुखी होना कि मेरा रैंक बड़ा कम आया है मॉक टेस्ट में, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज में मैं 4000 नंबर पर हूं, कोई मतलब नहीं है उसका। तो ये वाला जोन है। आई बात समझ में? अब हम लोग आते हैं प्रीलिम्स के क्वेश्चन पे। कभी कभी ना बच्चों को ये लगता है कि यार इतना आसान सवाल कैसे आ सकता है मॉक टेस्ट में, हटाओ इसकी टेस्ट सीरीज खराब है। ऐसा नहीं होता है। यूपीएससी में भी सवाल आसान कुछ कुछ आता है, कुछ कुछ टफ भी आता है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल देख लीजिए, 2020 के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में एक सवाल आया था कि parliamentary system of government is one in which, मतलब जो हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम है सरकार की वो क्या है, इन विच उसमें क्या है। तो कुछ ऑप्शंस दिए हैं। ये ऑप्शन जब आप पढ़ेंगे ना, अगर आप लगाए भी होंगे, बड़ा आसान ऑप्शन है, मतलब कि इसका सही जवाब तो खैर यही है, सी है, लेकिन अगर आप देखोगे ना, political parties represent the government, अपने आप में ही क्या मतलब बकवास है। दूसरा, government is responsible to the parliament and can be removed by it, है ना। गवर्नमेंट इज, बी होगा इसका, government is responsible to the parliament can be removed by it, यही सही जवाब है। और रही बात सी की, government is elected by the people and can be removed by it. जनता कैसे सरकार गिरा सकती है, मतलब पार्लियामेंट में कैसे, जब तक ऑपोजिशन नहीं कुछ करेगी, right. Government is chosen by the parliament and can not be removed by the before and completion of fix term, ऐसा नहीं है। सरकारें तो छह महीने में गिरी हैं, एक साल में गिरी हैं, तीन साल में गिरी हैं। तो सही जवाब ये है। ये है राइट एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज। आपको जब तक मॉक टेस्ट आप नहीं लगाएंगे नहीं आएगा, ठीक है। ये देखिए कितना इजी क्वेश्चन था कि constitution of India declares ideals of कल्याणकारी राज्य कहां बताया गया है? डीपीएसपी में बताया गया है, और कहीं तो है ही नहीं। Seven schedule, preamble, fundamental right.
तो आप इस चक्कर में तो बिल्कुल ही मत पड़िएगा कि टेस्ट सीरीज वही अच्छी है जिसमें क्वेश्चन का लेवल बहुत ऊपर ऊपर है। समझ रहे हैं आप? हाँ, अगर 40-50 क्वेश्चंस बहुत टफ हुए, मतलब अच्छे क्वेश्चंस हैं, बड़े क्वेश्चन, तो अलग बात है, वो ठीक है। लेकिन अगर कोई टेस्ट सीरीज ये कहती है कि हमारे 100 के 100 क्वेश्चन कोई सॉल्व करके दिखाए तो बताओ क्या होगा। ये एक दूसरा, मतलब एक नया लेवल सेट कर रखे हैं लोग, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। साथ ही में preamble of the constitution of India, ये भी 2020 का है। The preamble of the constitution of India is क्या है बताइए? क्या ये लीगल है but no legal, not part of constitution है, पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, या part of constitution but has no legal? वैसे आंसर तो डी है इसका, लेकिन ये बेसिक चीजें हैं जो कि हम एनसीईआरटी में भी पढ़ते हैं और कुछ बेसिक्स भी आते हैं। लेकिन जैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था, लीवेंट क्या होता है? तो बेसिकली लीवेंट जो है वो मेडिटेरेनियन शोर्स के पास पाया जाता है। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था, ये आपको करंट अफेयर से ही मिलेगा, ठीक है। अगर हम आगे देखें, अम, कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे, जैसे ये क्वेश्चन हो गया, ये हमारे 2022 में आया था। बहुत लंबा क्वेश्चन है, बहुत ही लंबा क्वेश्चन है, आपको इसको एंड में करना चाहिए, आपको यहाँ पे गोला डाल देना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। ये अपने आप में बहुत बड़ी एक, अ, रणनीति है। अब पहले आप ये पढ़ोगे, फिर एक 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 ये पढ़ोगे, फिर देखोगे सही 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 कौन किसमें क्या, मतलब एलिमिनेट करने की कोशिश करोगे आप। लगभग इसमें तीन से तीन मिनट तो कहीं नहीं गया, इसलिए इस ऐसे क्वेश्चंस को आपको एंड में सॉल्व करना होता है। ये भी आपका करंट अफेयर बेस्ड है, इसीलिए मैंने प्लेसेस इन न्यूज में आपको नवंबर का भी कराया है, दिसंबर का भी कराया है, अब जनवरी का भी कराऊंगा। ये प्लेसेस इन न्यूज से ही सवाल आया हुआ है, 2022 का है, 2023 में भी आया है प्लेसेस इन न्यूज से। बॉर्डर्स अफगानिस्तान के कौन-कौन से कंट्रीज के लगते हैं, ठीक है, which of the following borders इतना। अब देखिए ड्यूरिंग UPSC एनसीईआरटी आप पढ़ के जाते हो मस्त, जीएस पेपर बैठिए बैठिए, सीसैट निकलिए, सीसैट बहुत बड़ा पेन है तो इसको आप हल्के में नहीं लीजिएगा, सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ के नहीं जाना है, सिर्फ जीएस पढ़ के नहीं जाना है, सीसैट भी देना। अब देखिए ये इतना बड़ा क्वेश्चन है, यहां से लेके 32 तक, स्टेटमेंट 1, स्टेटमेंट 2, उसके बाद ये है चार ऑप्शन है, अब बताए कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है, ठीक है। साथ ही में, अ, एक ये सवाल आया था, due process of law means क्या होता है, ठीक। आप जब भी पैटर्न को स्पेसिफिकली अगर हम पॉलिटी की बात करें तो सवाल कुछ इस तरीके से आते हैं, क्या ये चीज इसमें है कि नहीं, या फिर ये जो विचारधारा है उसका मतलब क्या होता है, फिर संविधान क्यों बना है, प्रियम्बल क्यों बना है, फंडामेंटल राइट का मूल एसेंस क्या है, या फिर आर्टिकल 32 जो है उसको, उसका मूल एसेंस क्या है, मतलब वो अगर नहीं रहे तो क्या होगा, इस तरीके की चीजें पूछी जाती हैं। तो ये एक साइकोलॉजिकल और एनालिटिकल क्वेश्चंस होते हैं। अब इतना बड़ा क्वेश्चन है, इसको आप गोला कर दीजिए और आप जो छोटे क्वेश्चन है उसको पहले अटेम्प्ट करिए, ठीक। साथ ही में ये देखिए कितने बड़े क्वेश्चन हैं ये। कॉम्पिटिशन्स को टफ कैसे बनाना है, कॉम्पीट कैसे करना है, ये सारे सवाल बहुत मायने रखते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको भाई इनको उन टाइम्स में सॉल्व करना है जब आपके पास छोटे क्वेश्चंस आप फटाफट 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 निकाल लिए, ठीक है। अब यहां पर देखिए, जैसे ये क्वेश्चन बात कर रहा है टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट बिटवीन इतना, यहां पर one of the following correct above है, ठीक है। एक ये आया only one only two only three, one only two only both one and two. इस वाला ये जो 2023 का पेपर था इसमें संभवतः हर तरीके के पैटर्न्स यूज हुए हैं UPSC के भेजे हुए। तो आप ये नहीं कह सकते कि UPSC एक ही पैटर्न पे चल रहा है, नहीं, UPSC का तो कोई पैटर्न है ही नहीं और UPSC ने आपको बताया है नहीं। तो आप किसी एक तरीके के टेस्ट, आप ऐसी टेस्ट सीरीज लीजिए जिसमें कि हर टाइप के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी आए और ओनली वन ओनली टू भी आए, वन वर्ड वाला क्वेश्चन भी आए और हर तरीके के क्वेश्चन आए, क्योंकि हमें हर तरीके के बॉल्स को खेलना है, है ना। सिर्फ यही नहीं ना कि सिर्फ हम बाउंसर फेंकेगा, सिर्फ फुल टॉस फेंकेगा। अब आते हैं हम लोग यहां पे, स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि एनालाइज नहीं करते हैं अपना टाइम, या तो फिर दुखी होने में गुजार देते हैं या फिर और सर्च करते हैं बढ़िया टेस्ट सीरीज। एक अच्छी टेस्ट सीरीज पहला नंबर वन लीजिए, उसको अटेम्प्ट करिए और देखिए आपकी कमी कहाँ रह रही है, कौन सा एरिया है जो सबसे ज्यादा आप अटेम्प्ट कर रहे हैं, कौन से एरिया में आपको सबसे ज्यादा छूट रहा है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक्सेल शीट बना लीजिए, उस पर आप करिए, पेन कॉपी पे बना के करिए। उससे क्या होगा, अगले 20 दिन बाद या एक महीने बाद आपको अपना एक पैरामीटर मिलेगा स्ट्रेंथ और वीकनेसेस पे, कहां पर आप कमजोर हो रहे हैं, किस सब्जेक्ट में कौन सा विषय, स्टैटिक है, करंट अफेयर्स है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, कहां पर, ताकि आप बचे हुए टाइम पे उस पर मेहनत कर सकेंगे, ठीक है। लास्ट फाइव मिनट्स ऑफ एग्जाम ऐसा ही करता है आदमी, क्या करें, UPSC में तो हाथ खराब हो जाती है, मतलब हाथ। ये देखिए डिफिकल्टी लेवल जो मैंने आप लोगों को बताया था, ये डिफिकल्टी लेवल नहीं होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। अगर कोई टेस्ट सीरीज ये आपसे वादा करे कि हमारा क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, तो फिर आप बिल्कुल उससे दूर रहिए। ऐसा नहीं भाई, एवरेज एवरेज हमें चाहिए और बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल हमें नहीं चाहिए, ठीक है। सो आपको क्या करना है, ये है आपका डायग्राम जिसको हम कहते हैं नंबर वन, आपको एप्लीकेशन बेस्ड नॉलेज चाहिए। नंबर टू, आपको एमसीक्यूज लगाने हैं, प्रैक्टिस करिए।
ठीक है। नंबर थ्री, आप पीवाईक्यूज लगाएंगे, ठीक है। और नंबर फोर हो गया आपका जो रैंडम चीजें कुछ अगर आपको मिल जाती हैं अपने टेस्ट में जो कि आप प्रिपेयर नहीं हैं उसके लिए। ये वाला मामला तब आएगा जब आपको लगेगा कि आई डोंट नो, मुझे नहीं आता है, मुझे नहीं आता है, तो आप देखेंगे कि यार इसको एप्लीकेशन बेस कैसे लगाया जाए, है ना। आप लॉजिक यूज करेंगे उसको कैसे हम अप्लाई करके देखें, अगर मुझे नहीं आता तो हम ट्राई करके देखते हैं, अप्लाई करके देखते हैं, ठीक है। कोई ऐसा सवाल जो कि आपको लगता है यार मुझे रिकॉल नहीं हो रहा है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको भाई, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, खूब सारा रिवीजन करना पड़ेगा खूब सारा, उससे रिकॉल हेल्प करेगा। और साथ ही में जो ट्रेंड होता है वो पीवाईक्यू से आपको पता चलेगा किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, कहां कहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, ये सेट कर देता है। और रही बात रैंडम क्वेश्चंस की, तो उसके लिए हम सभी को मतलब तैयार होना ही पड़ता है। अब कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन आ जाता है उसके लिए हमें तैयार होना पड़ता है। अब वहां पर हम संभवतः सारे लॉजिक अप्लाई करके देखते हैं, चाहे एलिमिनेशन मेथड हो गया, चाहे अप्रोप्रिएट मेथड हो गया, डिसअप्रोप्रिएट हो गया, या फिर एप्लीकेशन बेस्ड मेथड हो गया, है ना। तो मेरी बातें आप लोग ध्यान से समझ लीजिए, जो कि मैंने आपको भी जिक्र किया है, बताया है कि इस सिचुएशन में आप इन गलतियों को ना रिपीट करें। ये टाइम इंपॉर्टेंट है और इन टाइम्स में आप पहले सिलेबस कंप्लीट करें, फिर सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लगाएं, फिर फुल लेंथ टेस्ट लगाएं, उस टेस्ट से फिर जो भी लर्निंग्स मिल रही है उसको अप्लाई करें, and then all the best. ये है टेस्टाथॉन टेस्ट सीरीज। जिस टेस्ट सीरीज की मैं बात कर रहा हूं वो टेस्ट सीरीज यही है। आप जरूर आएं और इस टेस्ट सीरीज को एनरोल करें। अब तक लगभग साढ़े चार सौ से भी ज्यादा बच्चों ने इस टेस्ट सीरीज को एनरोल कर लिया है। अब डिस्पैच भी होने वाला है सबको, तो आप भी आए, इतना बड़ा सा बॉक्स मिलेगा। और अगर आपको जानना है कि इस टेस्ट सीरीज में है क्या और, तो इस वीडियो में सब कुछ मेंशन्ड है, मैं लिंक लगा दूंगा एंड में, आप देख लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।